हेलो गाइज मैं कि शोखनाल और आप देख रहे हैं गर्दाफेक्ट तो कैसे हो तुम सब मैं वापस आगया हूँ गर्दाउडादनल फेक्ट्स के साथ और आज इस टॉपिक पर हम बात करने वाले हैं वो है जंगल के राजा शेर के बारे में अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे इस रेड रंग के बटन को क्लिक करें आज चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइक उनका दबाना तो बिल्कुल नभूलें क्योंकि उसी से मेरे आगे आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलेंगी और आत्तरा सरा के फैक्स के बारे में जान पाएंगे तो फैक्सी कांटिंग स्टार्ट करते हैं, let the counting begin! लायन्स, कैट्स प्रजाती के एकलोते ऐसे जीव हैं जो की ग्रुप में रहना पसंद करते हैं और इनके ग्रुप को प्राइड बुलाया जाता है इस प्राइड में एक लीडर होता है और मादाइं होती हैं और कुछ बच्चे होते हैं। इस प्राइड में लगवग फंगरा मेंबर टक हो सकते हैं। लायन एक दिन में लबवक्त 16 से 20 घंटे सोता है और जब भी वो उठता है वो सिर्फ खाने के लिए या शिकार करने के लिए उठता है इसे आप कह सकते हैं एक तरह से रोयलिटी का लाइब अब जब बारी शिकार करने की आती है तो उसमें शेरनी बाजी मार लेती है जो कि मोस्त शिकार शेरनी खुद करती है और जो लायन होते हैं शेर होते हैं वो अपना एरिया बानते हैं और अपने एरिया पर पिट्रॉलिंग करते हैं मतलब की घूमते हैं फिरते हैं और अपने एरिया का छटकर लगाते हैं एक वयस्क सेर जो की एक एडल्ट लायन होता है उसे अपनी भूप मिट आने के लिए लगग 10 से 15 पाउंड मीट डेली चाहिए होता है अब बात करते हैं शेर के दाहार की शेर के दाहार के बारे में तो कुछ कहने की दरूरत ही नहीं है क्योंकि आप सब जानते हैं कि बहुत ही जादा तेज होती है और बहुत ही जादा खतरनाक भी होती है अब आपको मैं बताता हूँ कुछ फैक्ट इसके बारे में शेर के दाहार के बारे में सबसे बड़िया फैक्ट यह है कि शेर का जो दाहार है वो 5 माईल तक सुना जा सकता है शेरों की जो जिन्दगी है वो captivity में double हो जाती है और in nature वो 10 से 15 साज जी पाते हैं ऐसा इसलिए शेर सिर्फ शिकार करके खाते हैं और शिकार करने के वक्त उन्हें बहुत सारी चोटे लग जाती हैं इसकी वज़ा से कुछ घाव हो जाते हैं कई बिना ठीक होने वाले घाव भी हो जाते हैं जिसकी वाज़से वो ज़्यादा दिन नहीं जी पाते और वो naturally 10 से 15 साल तक जीते हैं और in captivity अगर उन्हें देखरेक में रखा जाए तो वो 30 साल तक easily जी लेते हैं आप सब जानते होंगे इस चीज को कि सेरो को जंगल का राजा कहा जाता है बट आप लोगों के लिए ये बहुत ही surprising fact होने वाला है कि शेर को जंगल का राजा कहा तो जाता है बट वो जंगल में रहता ही नहीं है शेरों को अक्सर पाया जाता है या तो खाली मैदान में या घास के मैदान में जैसे की प्लेंस में या ग्रास लैंड में तो गाईस कैसा लगा आज का ये वीडियो तो मुझे कमेंट में जरूर बताएं वीडियो का अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें अपने दोस्तों के साथ सब्सक्राइब करें चानल को और बेल आइकन को दवाना बिलकुल ना भूलें क्योंकि उसी से मेरे आगे वाने अगली वीडियो के नोटिफ झाली झाली स्ब्सक्राइब करें शेडिा करें ज gust फुबकें करेंट